पत्रकारिता के अंतर्गत समाचार लेखन बहुत महत्व रखता है। समाचार है क्या? अंग्रेजी में समाचार को न्यूज़ कहते हैं। समाचार किसी वर्तमान विचार, घटना या विवाद का ऐसा विवरण है जो उपभोक्ताओं को आकर्षित करे, लोग रुचि रखें उसे जानने में, पढ़ने में। किसी समय होने वाली उन महत्वपूर्ण घटनाओं के सही और पक्षपात रहित विवरण जिनमें उस पत्र के पाठकों की अभिरुचि हो, समाचार कहलाता है। वास्तव में ऐसी ताजी घटना, विचार या समस्या की रिपोर्ट जिसमें अधिक से अधिक लोगों की रुचि हो और जिसका अधिक से अधिक लोगों पर प्रभाव पड़ रहा हो, वो समाचार कहलाता है। समाचार कई तरह के होते हैं, जैसे अंतर्राष्ट्रीय समाचार है, राष्ट्रीय समाचार है, प्रांतीय समाचार है, स्थानीय समाचार है। और इनके जो माध्यम हैं, माध्यम इनके जो हैं, जैसे समाचार पत्र और पत्रिकाएं, टेलीविज़न, रेडियो, इंटरनेट, इन सबसे हम समाचार प्राप्त करते हैं। और इसके जो तत्व हैं समाचार में कि नवीनता होना आवश्यक है। अगर नवीनता का गुण नहीं है, अगर वो नई जानकारी नहीं है, नया समाचार नहीं है, तो लोग नहीं पढ़ते। निकटता अपने आसपास की, माने अपने आसपास के समाचारों को लोग ज़्यादा देखते हैं और किस समाचार का प्रभाव क्या पड़ता है, लोगों की रुचि क्या है, टकराव या संघर्ष कहाँ है, उपयोगी महत्वपूर्ण जानकारियाँ ये बहुत मायने रखती हैं समाचारों में। फिर एक पाठक वर्ग तैयार होता है और एक नीतिगत ढांचा समाचार पत्र का जो मालिक है वो तैयार करता है और इसमें महत्वपूर्ण लोगों पर जानकारी भी दी जाती है और एक अनोखे ढंग से समाचार पत्र का जो है संपादन, प्रकाशन, मुद्रण किया जाता है। अब इसकी संरचना देख लीजिए। समाचारों की संरचना उल्टा पिरामिड शैली पर होती है। जैसे जैसे पहले इंट्रो मुखड़ा ऊपर रहेगा, फिर बीच में बॉडी और फिर समापन। उल्टा पिरामिड शैली में समाचार को तीन भागों में बांटा जाता है। एक तो इंट्रो या मुखड़ा, दूसरा बॉडी और तीसरा जो है समापन। और समाचार प्रस्तुति के जो घटक हैं उसमें है चयन, लेखन और सज्जा। अगर चयन अच्छा है समाचारों का, लेखन अच्छा है, बढ़िया मतलब अच्छे ढंग से रिपोर्ताज लिखा गया है, या साज सज्जा कैसी है समाचार की। चयन और सज्जा का जो दायित्व तो है बच्चों, वो संपादक जी पर होता है। और इसके अच्छे लेखन के चार सकार हैं, स स स स। पहले है सामयिकता, दूसरा है सत्यता, और तीसरा है स्पष्टता, और चौथा है संक्षेपण। ये चार जो स हैं, सामयिकता, सत्यता, स्पष्टता, संक्षेपण, यह अच्छे लेखन का सबसे बड़ा गुण है कि समसामयिक समाचार आपको मिलना चाहिए। सत्य हो, स्पष्ट हो और थोड़े से हो। आज के इस यांत्रिक युग में, तकनीकी युग में, जब लोग इतने ज़्यादा व्यस्त हैं तो बहुत लंबी चौड़ी जो जानकारियाँ हैं, जो समाचार है, उसे कोई न सुनता है न पढ़ता है। अब पत्रकारिता के लिए, अच्छे लेखन के लिए छह ककार हैं। जैसे चार सकार हुए, ऐसे छह ककार हैं। जैसे है क्या, कहाँ, कब, कौन, क्यों, कैसे। तो पहला बिंदु है क्या, ये है क्या, कहाँ से आया, कब घटना हुई, कौन कौन इसमें सहभागी थे और क्यों हुई और कैसे हुई। इन छबों बिंदुओं को लेकर के, छह ककार को लेकर के समाचार पत्र का निर्धारण होता है। अब समाचार पत्र की जो सबसे बड़ी खूबी है वो है कि जैसे आप रेडियो सुनते हैं, दूरदर्शन में देखते हैं, टीवी देखते हैं, तो आपने देखा और वो समाचार गया। लेकिन समाचार पत्र और मुद्रण का जो माध्यम है, इसमें सबसे बड़ी बात होती है कि इसमें स्थायित्व तो होता है। स्थायी आप उसकी कटिंग करके या स्थायी उसको माने आप रख सकते हैं। इन्हें धीरे-धीरे सुविधा के अनुसार पढ़ा जा सकता है। जबकि रेडियो में जो समाचार आते हैं, आप सुनते हैं, इसके बाद वो निकल जाते हैं, फिर दोबारा वो मतलब नहीं आते। एक ही समाचार को अनेक बार किसी भी क्रम से आप पढ़ सकते हैं। ये इसकी सबसे बड़ी खूबी है, विशेषता है। इसे सुरक्षित रखकर संदर्भ की तरह प्रयुक्त किया जा सकता है। ये संदर्भ यानी रेफरेंस। मान लीजिए आपको अनुसंधान करना है, कोई आलेख लिखना है और कहीं ज़रूरत पड़ जाए उस समाचार की, तो आप इसे काट करके सुरक्षित रख सकते हैं।
समाचार पत्र की जो सबसे बड़ी खूबी होती है, इसकी भाषा अनुशासित और शुद्ध होती है। इसमें गूढ़ विचार, गंभीर विचार जो होते हैं उनका भी समावेश होता है। और समाचार लेखन में भाषा शैली, व्यवहारिक शुद्धियाँ और सहज प्रवाह को ध्यान में रखा जाता है। रेडियो के समाचार में उच्चारण एवं ध्वनि संबंधी सावधानियाँ आवश्यक होती हैं, जबकि समाचार में भाषा शैली, व्यवहारिक शुद्धियाँ और प्रवाह, बोलने का जो ढंग है, जो भाषा की प्रवाहमयता है, सहजता है, वो होती है समाचार पत्रों में। अब जो पत्रकारिता के महत्वपूर्ण बिंदु हैं, बातें हैं, जैसे बीट क्या है। समाचार पत्र में, ये पत्रकारिता में एक शब्द आता है बीट। ये बीट है क्या? बीट का अर्थ है लेखन और रिपोर्टिंग का विशेष क्षेत्र, जैसे अपराध है, खेल है, फिल्म है, कृषि है आदि अलग-अलग बीट कहलाते हैं। तो आपकी समझ में आ गया कि बीट क्या है। लेखन और रिपोर्टिंग का जो विशेष क्षेत्र है, जैसे अपराध जगत है, खेल जगत है, फिल्म जगत है, कृषि जगत है, इनके सबके अलग-अलग बीट होते हैं, ये बीट कहलाते हैं। बीट रिपोर्टर क्या है? किसी विशेष क्षेत्र के लिए लिखने वाला पत्रकार जो है वो बीट रिपोर्टर कहलाता है। फिर अब आगे एक शब्द और है, संपादन का सिद्धांत। तो पत्रकारिता में जो संपादन का सिद्धांत है, तथ्यों की शुद्धता, वस्तुपरकता, निष्पक्षता, संतुलन, स्रोत की प्रामाणिकता। तथ्य शुद्ध हो, सही हो, वस्तुपरक हो, निष्पक्ष हो और संतुलित हो। और जो आप समाचार दे रहे हैं, जो आप संपादन कर रहे हैं, उसमें प्रामाणिकता का होना परमावश्यक है। और बच्चों, समाचार लेखन में समाचार एकत्र करने वाले संवाददाताओं एवं उन्हें अपने योग्य बनाने वाले संपादक मंडल की भूमिका प्रमुख होती है। जो समाचार एकत्र करते हैं उनको संवाददाता कहते हैं, संवाद देने वाले। और छपने योग्य उस समाचार को जो तैयार करते हैं वो संपादक मंडल की भूमिका है, वो संपादक मंडल उसको बनाता है। एक और बहुत महत्वपूर्ण शब्द है एंकर बाइट। एंकर बाइट क्या है? बाइट का अर्थ है कथन।
जब एंकर सूचना के साथ किसी प्रत्यक्षदर्शी या संबंधित व्यक्ति का कथन या बातचीत दिखलाता है तो उसे एंकर बाइट कहते हैं। इसमें समाचारों की प्रामाणिकता जो है बढ़ जाया करती है। और इसी से जुड़ा हुआ बच्चों, जिसे अंग्रेजी में मास कम्युनिकेशन कहा जाता है, ये जनसंचार है। जनसंचार क्या है? जनसंचार पत्रकारिता से जुड़ा हुआ है। किसी व्यक्ति को काफ़ी बड़ी संख्या में लोगों के पास कुछ सार्थक चिन्हों, संकेतों या प्रतीकों के संप्रेषण से सूचना, ज्ञान और मनोभावों का आदान प्रदान जो होता है वो संचार कहलाता है। कुछ सार्थक चिन्ह, प्रतीक और संप्रेषण से सूचना, ज्ञान और मनोभाव जो आदान प्रदान किए जाते हैं उसे हम जनसंचार कहते हैं। जनसंचार के माध्यम क्या-क्या हैं? जैसे आप जानते हैं कि अपनी बात कहने के लिए पुराने ज़माने से लेकर पहले से ही हमारे पास रहा है डाक तार माध्यम। हम तार के माध्यम से, डाक तार के माध्यम से अपनी बात कहते थे। प्रिंट या मुद्रण का माध्यम, छपाई के माध्यम से, इसमें आता है जैसे समाचार पत्र है, पत्रिकाएं हैं, हैंडबिल है, पंपलेट है। ये तो हुआ माने मुद्रण का माध्यम, प्रिंट माध्यम। अब आता एक है इलेक्ट्रॉनिक माध्यम, जिनसे हम माने समाचार पत्र या जानकारी एक दूसरे की बातों को समझने का जो माध्यम है हमारा, एक इलेक्ट्रॉनिक माध्यम भी है। इसमें तीन चीज़ें आती हैं, श्रव्य, दृश्य और दृश्य श्रव्य दोनों। श्रव्य में क्या है? रेडियो, मोबाइल फ़ोन, ट्रांसमीटर, और दृश्य में आता है बच्चों पेजर, टेलीप्रिंटर, कंप्यूटर, इंटरनेट वगैरह, जो आजकल सर्वाधिक प्रयुक्त हो रहा है। और दृश्य और श्रव्य, देखना भी और सुनना भी, ये टेलीविज़न में होता है और फिल्म में होता है। तो जनसंचार के ये माध्यम है। अब संचार के तत्व क्या-क्या हैं? देखिए, संचार के चार तत्व होते हैं। एक तो संदेश देने के बारे में सोचने वाला, और एनकोडिंग या भाषाबद्ध करने वाला, एक होता है भाषा ग्रहण करने वाला, एक होता है संदेश को समझना या प्रतिक्रिया करना। तो पहला जो है संदेश के बारे में सोचने वाले को संचारक या स्रोत कहते हैं। और दूसरा है संदेश या कूटीकरण। कूटीकरण माने एनकोडिंग, या भाषाबद्ध करना, ये संचार का दूसरा तत्व है। और तीसरा है संदेश या कूटवाचन। कूटवाचन को डिकोडिंग कहते हैं या भाषा ग्रहण करना। एक होता है प्राप्तकर्ता, माने संदेश को समझना और प्रतिक्रिया करना। अब ये संचार के प्रकार कितने हैं? संचार के जो प्रकार हैं तो पहला है बच्चों सांकेतिक संचार, और दूसरा है मौखिक संचार, और तीसरा है अमौखिक संचार। संचार जो है कार्य क्या करता है, संचार के माध्यम से कौन-कौन से कार्य हमारे संपादित होते हैं? तो पहला काम है सूचना देना, जानकारी मिल जाना। मतलब जितने प्रकार की सूचनाएं हैं वे जनसंचार के माध्यम से हमें प्राप्त होती हैं। और शिक्षित करना, जनमानस को प्रशिक्षण देने के लिए, शिक्षित करने के लिए जो है जनसंचार कार्य करता है। और तीसरा है मनोरंजन। ये मनोरंजन भी हम टीवी, दूरदर्शन और नेट वगैरह के माध्यम से हम जो है मनोरंजन भी करते हैं, शिक्षित भी होते हैं, हमें सूचनाएं भी मिलती हैं और निगरानी करने की प्रक्रिया भी इसके अंतर्गत है। एजेंडा तय करने के लिए और विचार विमर्श करने के लिए जनसंचार की महती भूमिका है। बच्चों, आज हमने PATRAKARIY LEKHAN और उसके विविध आयामों पर पूरी तरह से चर्चा की और आपकी समझ में भी आ गया है कि पत्रकारिता है क्या और PATRAKARIY LEKHAN क्या है, पत्रकार कितने प्रकार के होते हैं और पत्रकारिता कैसे की जाती है, कितने प्रकार की होती है और जनसंचार का जो माध्यम है कौन-कौन से हैं। तो इन सबको लेकर के इन सारे तथ्यों को, सत्यों को हम PATRAKARIY LEKHAN और उसके विविध आयामों के अंतर्गत रखते हैं।